जो आसानी से मिल जाता है वो हमेशा नहीं रहता, जो हमेशा तक रहता है वो आसानी से मिलता नहीं। जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और आपका स्वागत करता हूं helping abhi चैनल में। अगर आप लोग सोच रहे होंगे कि ऑनलाइन टीचिंग करना है या फिर हमें रिकॉर्ड करनी है अपनी कुछ भी वीडियोस जो कि मैं डेस्कटॉप पे ही लिख सकता हूं, या फिर पेन पेपर आप बचाने का सोच रहे हैं, या फिर हम मल्टीटास्किंग करना चाहते हैं, तो इसके लिए सबसे अच्छी जो चीज़ है वो है pentab. जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कुछ दिनों पहले मैंने एक अपना चैनल, दूसरा चैनल जो है वो स्टार्ट किया था, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, चाहे तो जा कर के आप Subscribe कर सकते हैं। तो उसके लिए मैंने Whiteboard और डस्टर मंगाया था, बट मैं आपको पता है कि मेरी कंडीशन, मैं जब लेट करके लिखता था तो काफ़ी लिखाई बहुत छोटी होती थी और मुझे बहुत ज़्यादा इशू हो रही थी, तो मैं आप लोगों को अच्छे ढंग से Video नहीं दे पा रहा था। तो मैं सोचा चलो क्या किया जाए, तो उसके लिए मैंने pentab लिया। आप देख सकते हैं वन बाय वैकॉम, आप देख सकते हैं ये मैंने अमेजन से ऑर्डर किया और ये कुछ ऐसा है, आप देख सकते हैं, बैक में देख सकते हैं। तो ये जो pentab है इसके साथ एक यहाँ पे देखते हैं कि यूएसबी दिया गया है, उसके साथ एक पेन दिया गया है, इसके साथ तीन नीब्स और दी गई है। आप इसको बिल्कुल चेंज कर सकते हैं और चेंज करने के लिए आपको ये एक रिंग जो है वो रिंग दिया गया है और इसे बस आप ऐसे पकड़ के खींच सकते हैं, ठीक है, ये बाहर निकल जाएगा और फिर वापस आप इसको डाल सकते हैं। तो ये और इसके साथ तीन नीब्स जो है वो दी गई है। तो ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ, इसका मैं Review डाल रहा हूँ जस्ट because क्योंकि मैं ये खुद दूसरे चैनल पर डालूंगा और अभी आपको डेस्कटॉप पर भी दिखाऊंगा कि कैसे ये वर्क करता है। तो इसे ख़रीदने के बाद ऐसा नहीं कि आप सीधा यूएसबी कनेक्ट करेंगे आप अपने लैपी पे और स्टार्ट हो जाएगा, ऐसा नहीं है। बहुत अच्छा है, इसका आउटपुट बहुत अच्छा है। मैंने खुद पर्सनली इसको यूज़ किया है और हमारी जो भी नेक्स्ट वीडियोज़ आएगी उस चैनल पे तो सारी pentab के द्वारा ही होगी मोस्टली। Whiteboard मेरे लिए बहुत डिफ़िकल्ट रहा, तो ये बहुत अच्छा रिजल्ट हमें दे रहा है। एंड इसे यूज़ करने के लिए आपको सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना पड़ेगा, जो कि मैं आपको डेस्कटॉप पे दिखा रहा हूँ। आप उसे अच्छे से देखिए, पूरा देखिए तो समझ पाएंगे। और इसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। अगर जो भी ऑनलाइन टीचिंग करना चाहते हैं, जो भी अपना YouTube चैनल चलाना चाहते हैं, या फिर ऑनलाइन आप अगर पढ़ाना चाहते हैं बच्चों को, तो ये आपके लिए बहुत अच्छा है कि आप pentab एक ले लें। और इसका तो प्राइस हमें लगभग six thousand eight hundred seven thousand आप मान के चल सकते हैं आपको लगेगा। तो अगर बजट है आपका देन आप जा सकते हैं। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप उस पर जा कर के एक बार ज़रूर देखें। डेस्कटॉप पे आपको सबसे पहले इंस्टॉल करनी पड़ेगी, ठीक है। इनका जो सॉफ्टवेयर है इंस्टॉल करना पड़ेगा। जैसे सॉफ्टवेयर आप इंस्टॉल कर लेते हैं उसके बाद रीस्टार्ट करते हैं और रीस्टार्ट करने के बाद बस आपको कुछ सेटिंग्स करनी है। सेटिंग्स करने के बाद इसे आप चाहे तो एम एस वर्ड पे, पावर पॉइंट पे, कहीं पर भी आप चला सकते हैं। उसके बाद अगर और भी अच्छा आउटपुट लेना है तो एपिक पेन होता है, उसको आप यूज़ कर सकते हैं। और फ्री वर्जन है, अगर आप उसका प्रो वर्जन भी लेंगे तो फिर चार चांद लग जाएगा। आपका जो ऑनलाइन टीचिंग का जो मेथड होगा ना, मज़ा आ जाएगा उसमें। तो चलिए देखते हैं कैसे क्या काम करता है और पूरा देखिए तो आपको बिल्कुल समझ में आएगा कैसे इंस्टॉल करना है और कैसे प्रॉपरली ये वर्क करेगा।
हेलो फ्रेंड्स, तो आपको आ जाना है वैकॉम डॉट कॉम की साइट पे। आपको लिखना है Wacom dot com slash start slash one. Okay, link description में है, आप वहाँ से भी जा सकते हैं। जैसे आप ये साइट ओपन करते हैं उसके बाद फिर आपको कुछ यहाँ पे ऑप्शंस दिख जाएंगे। उसके बाद फिर आपको यहाँ पे दिखेगा वन बाय वैकॉम और आपको कैसे स्टार्ट करना है ये आप थोड़ा स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा कुछ स्टेप्स आपको फॉलो करने पड़ेंगे जो कि वैकॉम की तरफ से दिया हुआ है। और सबसे पहला जो स्टेप है वो आपको यूएसबी केबल को प्लग करना है अपने टैबलेट या कंप्यूटर में, ठीक है। और उसके बाद दूसरा जो है कि ड्राइवर आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। विंडोज़ और मैक दोनों के लिए अलग है, जिस पे भी चाहिए आप उस पर क्लिक करेंगे वो डाउनलोड हो जाएगा। तो यहाँ पर विंडोज़ विंडोज़ को मैं डाउनलोड कर रहा हूँ। उसके बाद फिर आपको थर्ड जो स्टेप है वो आपको रीस्टार्ट करना है। रीस्टार्ट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, आपको बंद नहीं करना है, आपको रीस्टार्ट करना है। अब देखिए जैसे वेलकम स्क्रीन आया, उसके बाद फिर आप देख सकते हैं यहाँ पे एक लाइसेंस एग्रीमेंट है, आप इसे पढ़ लेंगे, एक्सेप्ट करेंगे और इंस्टॉलिंग स्टार्ट हो जाएगी। थोड़ा वक्त लगेगा और ये आपका यहाँ पे सक्सेस का यहाँ पे कंफर्मेशन आएगा और आपको फिर इसके बाद रीस्टार्ट करना है। और रीस्टार्ट करने के बाद जैसे आप रीस्टार्ट करते हैं तो आपके सामने में ऐसा स्क्रीन आ जाएगा और फिर यहाँ my devices, backup settings, updates, support, store, ये सारे ऑप्शन आपको यहाँ पर दिख जाएंगे। उसके बाद आपको माई डिवाइसेस पे आना है, वन बाय वैकॉम, और यहाँ पर कुछ सेटिंग्स है, जैसे पेन सेटिंग्स है तो पेन सेटिंग्स में आपको जाना है। आपको कोई भी छेड़खानी नहीं करनी है, जैसा भी यहाँ पे पेन मैपिंग है आपको रख देना है। और कस्टमाइज चाहे तो अपने हिसाब से आप कर सकते हैं, मैं ऐसे ही छोड़ दूंगा। आप इसको यहाँ पे इन आउटपुट है और पेन प्रेशर है, आप इसको चेंज कर सकते हैं। क्लिक किया, उसके बाद फिर यहाँ पे राइट स्क्रॉल देख सकते हैं और उसके बाद ऑप्शन में यहाँ जा कर के पेन बटन मोड है, आप इसको चाहे होवर क्लिक कर सकते हैं, क्लिक एंड टैप कर सकते हैं। तो मैंने होवर ही रखा है, ऐसा ही रखें तो ज़्यादा बेहतर होगा।
मेरे लिए कंफर्टेबल है और इसको ओके कर देना है आपको।
फ्रेंड्स, अब हमें देखना है कि अब इसको हम लोग कैसे कनेक्ट करें। कोई भी एडिटिंग सॉफ्टवेयर है उसमें हम लोग लिखेंगे कैसे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा एम एस वर्ड है, पावर पॉइंट और वन नोट तीनों हमने ले रखा है। और यहाँ पर आपको देखना पड़ेगा कि आप कैसे इसको यूज़ कर सकते हैं। तो हमने इंस्टॉल कर लिया। अब इंस्टॉल के बाद आप Review टैब में आ जाएंगे। एम एस वर्ड में ऊपर में जब देखेंगे तो Review है, Review में आ जाएंगे। Review में आने के बाद आप स्टार्ट इंकिंग, तो इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे पेन, हाइलाइटर, इरेजर और बहुत सारे यहाँ पे पेन के ऑप्शन मिल जाएंगे, कलर्स भी मिल जाएंगे। ठीक है, के पास जो पेन है आप पेन पे क्लिक कर दीजिए। ठीक है, मैंने पेन पे क्लिक किया और मैं स्टार्ट ब्लैक को ही रखता हूँ और मैं यहाँ पर लिखना स्टार्ट करता हूँ। ठीक है, ठीक है, हमने लिखा helping abhi लिखा। तो ये देखिए यहाँ पर अब मैं इसे कलर अगर चूज़ करता हूँ ग्रीन और थोड़ा सा ये, ये हाइलाइटर है, हाइलाइटर हमें रखना नहीं है, हमें पेन रखना है। ओके, ठीक है, तो हमने लिखा वेलकम। अब हमें यहाँ पे इरेज करना है, तो इरेज के लिए यहाँ पे इरेजर लेना है और इरेजर से बस यहाँ पे इसको ऐसे बस टच कर देना है, ये हमारा ख़त्म हो जाएगा। तो इस तरह से आप एम एस वर्ड पे आप कर सकते हैं। और अगर हम लोग पावर पॉइंट की बात करते हैं तो उसमें भी हमको Review टैब में जाना है। Review में जाने के बाद स्टार्ट इंकिंग पे करना है और सेम चीज़ आपको पेन को सेलेक्ट करना है और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ भी आप जो चाहे वो लिख सकते हैं। ठीक है, अपने हिसाब से आप लिख सकते हैं, आप इसको भी ऐसे यूज़ कर सकते हैं। एंड वन नोट की बात करते हैं तो वन नोट में आपको ड्रॉ आएगा ऑप्शन, तो ड्रॉ ऑप्शन में आप जाएंगे और ड्रॉ ऑप्शन में जाने के बाद आप सीधा आप लिखना स्टार्ट कर दें। स्टार्टिंग में बहुत दिक्कत होती है लिखने में। एक्चुअली आपको pentab पे नहीं देखना है, आपको स्क्रीन पे देखना है और फिर धीरे धीरे वो प्रैक्टिस हो जाएगी। आ, खुद मेरे एक दो दिन हुए हैं तो मुझे ज़्यादा अभी इस पर कमांड नहीं हुआ है, बट धीरे धीरे हो जाएगा।
तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले Video के साथ जल्द ही। सारे चांस अच्छा है दोस्तों हमारा। जय हिंद।